आज मैं शेयर करूँगी आपके साथ कि कुट्टू के आटे की पकौड़ी कैसे बनाते हैं। हम ये ये कुट्टू का आटा सागार में यूज़ लेते हैं। जब ग्यारस या शिवरात्रि का व्रत करते हैं उसमें मैंने इसके लिए कुट्टू का आटा ले लिया है पूरा एक पैकेट और इसमें मैंने चार पाँच आलू मसल के डाल दिए हैं। ये है उबले हुए आलू है, इनको मैंने मसल लिया है एक एक करके और इसमें डाल दिए हैं। कुट्टू के आटे की पकौड़ी भी बनती है, पूड़ी भी बनती है और पराठे भी बनते हैं। अब मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच नमक। कुछ लोग तो मिर्ची भी, हरी मिर्ची भी खाते हैं और टमाटर भी खाते हैं, लेकिन हम तो नहीं खाते हैं। तो मैंने इसमें केवल सेंधा नमक और काली मिर्ची डाली है और इसको थोड़ी देर के लिए पहले मसल लूँगी और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और इसका एक घोड़ कर लूँगी पकौड़ी जैसा। और ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगती हैं, बहुत अच्छी लगती हैं। देखो अब मैंने ये मेरा घोड़ तैयार है, इस इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमारा घोड़ बिल्कुल तैयार हो गया है। इस तरह से ही आपको इसको मिक्स कर लेना है और फिर इसकी थोड़ी थोड़ी सी पकौड़ियाँ उतारते हैं। इसके लिए मैंने इस यहाँ पे गैस पे घी गरम कर लिया है थोड़ा सा और घी में ही हम पकौड़ी उतारेंगे। इसके लिए मैंने पकौड़ियाँ डाल दी हैं इसमें। मैं सब में थोड़ा थोड़ा करके सारी पकौड़ियाँ डाल दूँगी। अब हम एक एक करके इसको पलटेंगे। जब ये नीचे से सिक जाएँगी तो सबको पलट देंगे। ऐसे ही प्रोसेस हमको दो तीन बार करनी है। तीन चार बार पलट पलट के इनको सेकनी है, तब ये ऐसी कुरकुरी हो जाएँगी और ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती हैं। और हमारी पकौड़ियाँ बनके तैयार हैं। देखो कितनी क्रिस्पी दिख रही हैं, चम्मच से भी दिख रही होंगी कि बहुत टाइट टाइट और क्रिस्पी हैं। अब मैं इनको निकाल लेती हूँ। ये स, ये पकौड़ियाँ आलू के रायते के साथ या दही के साथ बहुत अच्छी लगती हैं। ये सब सागार में हम यूज में लेते हैं। देखो कितनी क्रिस्पी हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी हैं।